इस वीडियो बताऊंगे कि आप Meta Mask के wallet को कैसे recover कर सकते हैं Keyphrase के साथ अगर आपके पहली एक बात बता देता हूँ अगर आपके पास Keyphrase है तो आप तभी Meta Mask के wallet को recover कर सकते हैं अगर Keyphrase नहीं है तो आपका Meta Mask का wallet recover नहीं होगा So कैसे करेंगे Keyphrase के साथ so let's start अगर आप मैं यहाँ पर computer में करके दिखा रहा हूँ computer में इसलिए करके दिखा रहा हूँ क्योंकि वड़े screen होती है process सेम होगा आप android user हो तो आप play store पर जाकर के metamask की wallet को install कर सकते हो और अगर आप iPhone user हो तो app store पर जाकर के metamask की application को install कर देना जो process install करने के बाद यहाँ पर है वहीं आपका mobile phone के application के अंदर होगा तो मैं start करता हूँ यहाँ पर मैं अपना Chrome Chrome का browser on करता हूँ अपना browser on करने के बाद यहाँ पर मैं metamask लिख देता हूँ metamask ठीक है metamask क्लिकने के बाद यहाँ पर से पहला option आया है सबसे पहले website क्लिक कर देता हूँ metamask.io और यहाँ पर download का option आ रहा है metamask की website खुल चुकी है और यहाँ पर download का option आया तो मैं इस पर download क्लिक करता हूँ क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैं Chrome browser चला रहा हूँ तो मैं Chrome की extension डाउनलोड करूँगा अगर iPhone उस पर डिक सिस्टम में आपका तो फिर आप install iPhone में जागा कर सकता हूँ Android हो तो आप इसको यहाँ पर भी कर सकता हूँ तो मैं install Chrome में कर लेता हूँ Chrome में करने के बाद यह मेरा next page खुल रहा है तोड़ा PC मेरा slow यार वीडियो में यहीं करता हूँ और यह extension मेरी खुल चुकी है extension add to Chrome करता हूँ यहाँ पर add to Chrome करता हूँ add extension ठीक है add extension करते ना है और यहाँ पर यह डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुकी है extension मेरा डाउनलोड हो रही है और यह जायद यह 15-20 MB की होगी extension कि इतनी बीच में हो गया 17 कुछ थी और यह add into Chrome लिखा वा रहा है रहा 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 है और यह चेकिंग हो रही है और यह मेरे metamask की extension add हो चुकी है Chrome browser में मेरे तो इसको मैं कट करने के बाद यहां पर मैं new tab कुलता हूं आपको extension on करनी होगी metamask की extension on करने के बाद यहां पर सर्च करना होगा है metamask ठीक है metamask सर्च अनने के बाद यहां पर आपकी metamask का जो wallet होगा जो metamask की extension वो अपन हो चुकी है और यहां पर get start welcome to metamask लिक आ रहा है connecting to ethereum or get start कर देना है यहां पर no I have already have a secret recovery phrase import wallet पर क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद यहां पर I agree कर देना है help us improve metamask लिका रहा है तो यहां पर I agree कर देना है I agree करने के बाद जो आपको key phrase मिली थी तो एक मेर में मुझे मिली थी French वगरा करके तो यहां पर जो भी आपको मिली है first second करके तो आपको series Y डालनी हो और एक जो word होगा उसको French जैसे मैंने लिखा और इस पेज देना है ठीक है इस पेज जब आप दे दोगे फिर second आपको phrase डालनी होगी pipe में डाल देता हूं कि मुझे इंवीडिती pipe और फिर इस पेज देना है तो हर एक हर एक लेटर के आगे हर एक phrase के आगे आपको इस पेज देना होगा ठीक है मैंने यहां पर सारी अपनी phrase डाल दी है और मैं जो नया पास्वर्ड उसको create करता हूं न्यू पास्वर्ड कर देता हूं और यहां पर टार्मिंग कंडिशन को आपको accept कर लेता है और यहां पर import कर देता हूं क्यों में इंपोर्ड हो रहा है कि ईए मेरा मैटम मासक वालेट ऑ उपन हो चुका एंठीक है और यहां पर मैं all done कर देता हूं इसको on the wide रड़ा और इसको में कट कर देता हूं और यहां पर मेरा account मैंटम मासक औपन हो चुका जो पहले कभी था मेरे पास और मैंने इसको रिकवर किया है सो थैंक्स को वाचिंग मैं वीडियो अगर मेरी वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करना सब्सक्राइब करना थैंक यू यहाँ पर मेरा एकांट वगेरा साथ है